दोस्तों इंडियन मार्केट में electric scooter का क्रेज काफी बढ़ रहा है और सभी ब्रांड जो है ट्रस्टेबल ब्रांड है अपने electric scooter लेकर आ रहे हैं। सो फाइनली एक ही ब्रांड बचा था जो कि यार बहुत ही आईसी इंजन में पॉपुलर है। होंडा की तरफ से ऑफिशियली electric scooter और काफी चर्चा भी चल रही थी। तो फाइनली इन्होंने दो ट्रेडमार्क भी कर दिए हैं। एंड जो होंडा के जो सीईओ है उन्होंने रिसेंटली एक एक्टिवा के इवेंट में उन्होंने बताया था कि हम 2023 के एंडिंग तक इनके electric scooter के ऊपर अपडेट बताने वाले हैं। तो फाइनली ट्रेडमार्क तो जा चुका है और 2024 के स्टार्टिंग में ये electric scooter आने वाली है। सो क्या है एक्सपेक्टिंग फीचर्स, रेंज एंड क्यों आपको जो होंडा की electric scooter के लिए वेट करना चाहिए, इसके ऊपर भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर आप ईवी लेने का कोई भी प्लानिंग कर रहे हो एंड आपको एक ऐसी electric scooter चाहिए, अच्छे ब्रांड की सर्विस वगैरह मिले और नेक्स्ट सेवन टू टेन ईयर के लिए नो टेंशन रहना है, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले ये रुसलैन वेबसाइट पर भी आर्टिकल आ चुका है। सो आप बोल सकते हो कि 2023 के एंडिंग तक अपडेट आना शुरू हो सकते हैं। और बात करें हम इस electric scooter के लिए वेट क्यों करना चाहिए। सो गाइस देखो यार, एक नए प्लेटफॉर्म पर ये काम करने वाला है। पूरी तरह से कम्प्लीटली इन्होंने काफी टेस्टिंग की है। तो होंडा की जो electric scooter रहेगी वो मतलब क्वालिटी ईवी तो रहने वाली है और नेक्स्ट सेवन टू टेन ईयर के लिए फ्री रह सकते हो। सबसे पहले स्वैपेबल बैटरी मिलने वाली है जो आपको एक अच्छे ब्रांड की स्वैपेबल बैटरी है, मतलब ऐसी ही आपको जो गोगोरो इलेक्ट्रिक वगैरह के आपने नाम सुना होगा उससे ही काफी अच्छे क्वालिटी आपको जो है होंडा की electric scooter की बैटरी में होने वाली है। काफी अच्छे क्वालिटी सेल्स इन्होंने यूज किए और ऑलरेडी honda electric जो है काफी सारे कंट्रीज पर काम भी करता है स्वैपेबल बैटरी के लिए, क्योंकि मेन जो है बैटरी के ऊपर ही पूरी electric scooter की लाइफ होती है। बैटरी जितनी देर चलेगी उतनी देर ही electric scooter चलने वाली है। तो मेनली कंपोनेंट ही होंडा का जो बैटरी रहने वाला है वो बहुत ही बढ़िया होने वाला है। सो बैटरी के लाइफ के ऊपर आप जो है कोई भी डाउट नहीं ले सकते हो। सबसे बेटर आपको बैटरी लाइफ होंडा की electric scooter में रहने वाली है। बात करते हैं लुक के बारे में कि यार लुक कैसा रहेगा। सो गाइस देखो यार, लुक के बारे में हम अभी तक काफी वीडियोस में बोल चुके हैं कि सबसे पहले कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट है वो Activa electric के ऊपर ही है एंड कंपनी ने अभी तक इसके ऊपर बताया नहीं कि कौन सा लुक आएगा। जो अदर कंट्रीज पर जो लुक चलता है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ये भी लुक बेस्ट है, बट रिक्वायरमेंट जो कस्टमर की है Activa electric, तो इसके ऊपर कंपनी काम कर रही है। जल्दी ये अनाउंसमेंट करेंगी, अनवील करेंगी यार लुक कैसा इसका फाइनल रहने वाला है। वैसे तो दो मॉडल आपको होंडा की electric scooter में देखने को मिल सकते हैं, one fix battery and second वाला जो मॉडल है उसमें आप स्वैपिंग कर सकते हो, रिमूवेबल बैटरी ले सकते हो, जिसकी प्राइसिंग थोड़ी सी ज्यादा हो सकती है। और नेक्स्ट मोटर की तरफ बात करें तो बीएलडीसी मोटर तो इसमें देखने को नहीं मिलने वाली है, जैसे कि आप पीएमएसएम मोटर या हब मोटर आप इसको बोल सकते हो। पावरफुल मोटर आपको होंडा की electric scooter में देखने को मिलेगी। इसके ऊपर और भी कई सारे हम बातें करने वाले हैं, उसके लिए आपको नेक्स्ट अपडेट तक वेट करना पड़ेगा, जो कि ऑफिशियली होंडा के electric scooter के ऊपर जल्दी काफी अपडेट जो है कंपनी ऑफिशियली अनवील करने वाली है। सो अगर आप कोई electric scooter का लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो आप थोड़ा रुक सकते हो, वैसे तो 2024 में काफी electric scooter आने वाली है, उसमें होंडा तो टॉप वन पर रहने ही वाला है। सो गाइज ये थी कुछ होंडा की आज की अपडेट। वीडियो आपने यहाँ तक देख ली तो प्लीज लाइक करना ना भूलिए एंड ऐसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की न्यू अपडेट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल को ऑल करना भी ना भूलिए।